पूंढ पराथ क्छन माने बनाने जा रहे हूं लॉक्पी की बहुत ही टेस्टी लेकिन बहुत कॉल्फ कॉंश्व के लिए रहे हैं और ये खाने में सभी को पसंद आती है तो चलिए हम बनाते हैं लॉक्य की यह बहुत ही टेस्टी सबची लेकिन इसने पher कढ़ाई में बना रही हूं लेकिन आप अगर चाहें तो इसको कुकर में भी बना सकते हैं वह प्रोसेस थोड़ा फास्ट हो जाएगा लेकिन कढ़ाई में बनाने से इसका टेस्ट जादा अच्छा आता है तो एक बार आप कढ़ाई में बना के जरूर ट्राइ करें लौकी की सब्सेट बनाने के लिए मैंने ये कढ़ाई गयस पे चठा दी है और सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूं ये सरसो का टेल एक दम प्लेन इंड सिंपल सब्सेटी है इसमें सरसो का टेल मैंने डाला है क्योंकि मेरे पास जो लौकी है वो करीब 2 kg लौकी है तो उसी हिसाब स तेल डाला है वैसे लौकी की सब्जी में बहुत जादे तेल की जरुवत नहीं पड़ती है तेल को मैं अच्छी तरह से गरम हो जाने देती हूं और अब मैं इसमें डालूंगी पच्छ फोरन ये मार्केट में मिलता है आप चाहें तिसे घर में भी बना सकते हैं पच्छ फोर पच्छ फोरन हमारा चिटक गया है तो अब मैं इसमें डाल रही हूं ये लाल मिर्च सुखी लाल मिर्च का मैंने इस्तमाल किया है और ये लाल मिर्च भी हमारी पक गई है तो अब मैं इसमें डाल रही हूं बहुत थोड़ी सी हींग और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा कद्दू कस्किया हुआ अध्रच और इसी के साथ मैंने दो मीडियम साइज के प्याज को काटके रखा है तो इसको भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ आप प्याज खाते हैं तो डालें नहीं खाते हैं तो ना डालें और प्याज को थोड़ा सा भून जाने देती हूँ प्याज हमारी थोड़ी सी भून गये हैं तो इसमें हम डाल देते हैं थोड़े से धनिया के पत्ते इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा बहुत थोड़ा सा हमने घनिया का पत्ता लिया है और इसके साथ ही अब इसको भी हल्का सा जून देती है इसको करीब करीब 30 सेकेंड तक मैं भून लूँगी घनिया के पत्ते भी भून गए है तो अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ लौकी लौकी को मैंने चोटा-चोटा ही काटा है अब देख सकते हैं ताकि इसको गलने में कम समय लगे पहले में इसको एक बार इस तरह से मिला लेती है और फिर बची हुई लौकी इसमें डाल देती है और अब मैं इसको धत के पकाऊंगी लेकिन उसके पहले मैं इसमें डाल देती हूं हल्दी और नमक ताकि यह जल्दी से गल जाया और अब मैं इसमें डाल रही हूं हल्दी क्योंकि यह देड़ केजी लौकी है तो उसके हिसाब से मैंने हल्दी डाली है और नमक भी मैं उसी हिसाब से डाल देती हूं और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी लौकी ने पानी छोड़ना शुरू कर दिया है और यह अपने पानी में ही पक जाएगी इसके लिए उपर से हमको पानी आट करने की जरूर्द नहीं पड़ेगी रूर्प चुरुरुआत में इसको लो फ्लेम पर पकाऊंगी उसके बाद फिर थोड़ा सा फ्रेम मीडियं करूंगी क्योकि जब इसको लो फ्लेम पर पकाऊंगी तो इसका पानी जो है वो रीलीज होगा जो इसको पकने में हेल्प करेगा तो फिलहाल अब ये मैंने मिक्स कर दिया है और अब मैं इसको एक धकन से धक देती हूँ तो अब मैं इसको इस धकन से धक देती हूँ और धक के फ्लेम को लो करके इसको कम से कम पांच मिनिट के लिए पहले पकने देती हूँ इसके बाद मैं इसको फिर खोल के चेक करूँगे पांच मिनिट हो गए हैं तो अब मैं इसको एक बार खोल के चेक कर लेती है इसमें काफी पानी रिलीज हो गया है और आप देख सकते हैं ये काफी गल दीजया है तो इसको अब मिक्स करके और इसी तरह से मैं लो फ्लेम पर ही इसको पकने दूंगी ताकि यह अच्छी तरह से पक जाए इसको पकते हुए पांच मिनिट और हो गए हैं तो अब मैं इसको एक पर और चेक कर लेती हुए यह अब काफी पानी लोकी ने छोड़ दिया है तो इसको मैं थोड़ा सा फ्लेम को अब तेज करूंगी ताकि पानी भी हमारा साथ साथ जल जाए क्योंकि थोड़ा अभी इसमें ज्यादा पानी है तो इसको मैं दुबारा से धक देती हूं इसको मैं एक बार फिर से मिक्स कर देती हूं अब इसका पानी भी काफी सूख गया है अब इसको धकूंगी नहीं इसी तरह से खोल के और थोड़ा सा इससा पानी और मैं जल जाने देती हूं तो अब इसको इसी तरह से खोल के पकाऊंगी सबजी हमारी बन के तयार है अब यह थोड़ा सा बहुत थोड़ा सा इसमें पानी है आप चाहें तो इसको पूरी तरह से अगर सुखाना चाते हैं तो सुखा सकते हैं वैसे यह इस तरह से खाने के लिए एक दम तयार है बहुत ही हिल्डी और टेस्टी सबजी बनती है यह आप भी इसे बनाके जरूर ट्राइ करें अगर आपको यह पसंद आती है तो इसे लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें फि